हेलो दोस्तों, ये है Honda Hornet 2.0 BS6। Honda Hornet 2.0 में दो वेरिएंट आते हैं पांच कलर ऑप्शन के साथ। ये हॉर्नेट 2.0 का स्टैंडर्ड वेरिएंट है मेटलिक रेड कलर के साथ। इसके फीचर्स क्या हैं, माइलेज क्या है, नई ऑन रोड कीमत कितनी है, ये सारी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। तो सबसे पहले मैं स्टार्ट करता हूं इसके फ्रंट प्रोफाइल से। तो यहाँ पर आपको जो है मिल जाता है होंडा का स्टिकर इसके मीटर कंसोल के ऊपर, और यहाँ पर आपको नंबर प्लेट लगाने का ऑप्शन मिलता है और इसके इंडिकेटर आपको मिल जाते हैं। इसमें आपको जो है एलईडी बल्ब वाले, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं। और यहाँ पर आपको जो है रेड कलर का कॉम्बिनेशन भी मिल जाता है। और इसकी जो हेडलाइट की बात करें तो यहाँ पर आपको फुली एलईडी हेडलाइट देखने को मिल जाती है, जैसा कि यहाँ से आप इसकी लो बीम और हाई बीम की लाइट को देख सकते हो, जो कि नाइट के लिए काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल दी गई है इसकी रोशनी। अब चलते हैं इसके नीचे की साइड में, तो यहाँ से आप इसके फ्रंट वाले मडगार्ड को देख सकते हो, जो कि मैट रेड फिनिश में दिया गया है और जो कि डुअल टोन कलर में दिया गया है, ब्लैक और रेड के कॉम्बिनेशन में। इसकी जो डिज़ाइन है वो भी काफ़ी यूनिक दी गई है, जिसके ऊपर आपको रिफ्लेक्टर भी मिल जाता है और यहाँ पर आपको एबीएस का लोगो दिया गया है। और इसके फ्रंट में आपको single channel ABS braking system मिल जाता है दो सौ छिहत्तर एम एम डायमीटर डिस्क ब्रेक के साथ में। और इसके फ्रंट में आपको 100 बाई सेवेंटी सेक्शन के टायर साइज मिल जाते हैं। और इसके फ्रंट में आपको जो है 17 इंचेस के ब्लैक कलर के अलॉय व्हील दिए गए हैं। और यहाँ पर आपको गोल्डन कलर के अपसाइड डाउन फॉर्क टाइप के सस्पेंशन मिल जाते हैं, जो कि काफ़ी यूनिक लग रहे हैं। तो अब बात करें इसके मीटर कंसोल की, तो इस बाइक में आपको फुली डिजिटल टाइप का मीटर कंसोल देखने को मिल जाता है, जैसा कि यहाँ से आप इसकी डिस्प्ले को देख सकते हो। और यहाँ पर आपको turn signal indication light, engine malfunction, gear neutral, ABS indication और मेन हेडलाइट इंडिकेशन लाइट देखने को मिल जाती है। और यहाँ पर आपको आरपीएम की रीडिंग, किलोमीटर पर आवर की स्पीड की रीडिंग और यहाँ पर क्लॉक दी गई है। और यहाँ पर आपको किलोमीटर की रीडिंग और यहाँ पर फ्यूल की रीडिंग और यहाँ पर आपको गियर पोजीशन इंडिकेशन लाइट दी गई है। जैसा कि इस बाइक में आपको पांच गियर मिल जाते हैं, जो आप इस डिस्प्ले पर देख सकते हैं। और यहाँ पर आपको दो बटन मिल जाते हैं इस मीटर कंसोल को एडजस्ट करने के लिए। जैसा कि दोस्तों यहाँ से आप इसकी हैंडल बार रोड को देख सकते हो, यहाँ पर आपको की पॉइंट देखने को मिल जाता है। और इसके जो साइड मिरर हैं वो भी काफ़ी यूनिक डिजाइन के दिए गए हैं। अब बात करें इसके स्विचेस की, तो यहाँ पर आपको पासिंग स्विच मिलता है, low beam high beam switch, indicator का स्विच और नीचे हॉर्न का स्विच मिल जाता है। अब चलते हैं इसके दूसरी साइड में, तो यहाँ पर आपको इंजन किल का स्विच मिल जाता है रेड कलर के साथ और यहाँ पर मेन हेडलाइट का स्विच और नीचे आपको सेल्फ का स्विच मिल जाता है। अगर इसको साइड प्रोफाइल की तरफ से देखें तो इसकी जो डिजाइन है वो काफ़ी ज़्यादा यूनिक और काफ़ी ज़्यादा एग्रेसिव दी गई है। और इसके फ्यूल टैंक के ऊपर आपको जो है होंडा का थ्री डी में लोगो दिया गया है, जो कि क्रोम फिनिश के साथ है। और नीचे की साइड में आपको ग्राफिक्स देखने को मिल जाते हैं। और इसके फ्यूल टैंक के ऊपर भी आपको जो है हॉर्नेट का ग्राफिक्स देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी अट्रैक्टिव लुक दे रहा है इस बाइक को। और यहाँ से आप इसके फ्यूल टैंक को देख सकते हो, जो कि काफ़ी चौड़ा दिया गया है। और यहाँ भी आपको जो है कार्बन फिनिश देखने को मिल जाती है। और इसके फ्यूल टैंक की जो कैपेसिटी है वो 12 लीटर की दी गई है। और इस बाइक में आपको स्प्लिट सीट मिल जाती है जो कि सेपरेट है और इसकी जो कुशनिंग है वो भी काफ़ी सॉफ्ट इस बाइक में आपको देखने को मिल जाती है। और इसके साइड पैनल पर 2.0 और HET BS6 का लोगो दिया गया है। और बात करें इसके पीछे वाले टायर के साइज की तो यहाँ पर 140 बाई सेवेंटी सेक्शन का टायर साइज मिल जाता है। इसमें 17 इंचेस के ब्लैक कलर के एलॉय व्हील दिए गए हैं। ब्रेकिंग सिस्टम की बात करें तो यहाँ पर आपको डिस्क ब्रेक का ऑप्शन मिल जाता है 220 mm की डायमीटर के साथ में। और इसका जो पीछे वाला टायर है वो भी काफ़ी चौड़ा मिल जाता है, जैसा कि ये स्पोर्ट्स नेक बाइक है। और दोस्तों इसके सस्पेंशन की बात करें तो यहाँ पर आपको मोनोक्रॉस टाइप का सस्पेंशन मिल जाता है, जो कि मोस्टली आपको स्पोर्ट्स बाइक में देखने को मिलता है, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं। और इसके पीछे की साइड में चलें तो यहाँ पर आपको जो है स्प्लिट जो है वो ग्रैब हैंडल दिए गए हैं जो कि सेपरेट हैं और यहाँ पर आपको मैट फिनिश मिल जाती है। और इसकी जो टेल लैंप है वो आपको काफ़ी यूनिक डिजाइन की मिल जाती है जो कि एलईडी में दी गई है। और साइड में जो इंडिकेटर है वो भी आपको एलईडी में देखने को मिल जाते हैं। और पीछे का जो लुक है वो भी आपको काफ़ी अट्रैक्टिव देखने को लगता है। और इसकी जो दूसरी साइड में चलें तो यहाँ भी आपको सेम स्टिकर और ग्राफिक्स देखने को मिल जाते हैं। और इसके पीछे की साइड में चलें लेफ्ट हैंड साइड में तो यहाँ पर आपको कंपनी फिटेड ब्लैक कलर का साड़ी गार्ड दिया गया है, जिसके ऊपर आपको प्लास्टिक की कवरिंग देखने को मिल जाती है, जहाँ पर आपको एडजस्टेबल फुटरेस्ट और चेन सेट का जो कवर है वो आपको प्लास्टिक का देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर आपको राइडर के लिए एडजस्टेबल फुटरेस्ट और यहाँ पर आपको फाइव गियर का मैनुअल सेटअप देखने को मिल जाता है इस बाइक में। और यहाँ पर साइड स्टैंड और मैन स्टैंड दिए गए हैं। और इस बाइक में आपको एक सौ सड़सठ एम एम की ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है। और इसका जो इंजन का जो कलर है वो ब्लैक कलर में दिया गया है। और यहाँ पर आपको कंपनी फिटेड ब्लैक कलर का एक लेग गार्ड भी मिल जाता है और नीचे आपको इंजन काउल भी मिल जाता है जो कि इसके इंजन को प्रोटेक्ट करता है धूल मिट्टी और कीचड़ से। करें इसके इंजन और पावर की तो इसमें दिया है 184.4 सीसी का एयर कूल्ड फोर स्ट्रोक ऐसा इंजन। इसकी मैक्सिमम पावर है 17.26 पीएस की 8500 आरपीएम पर इसका मैक्सिमम टॉर्क है 16.1 एनएम का 6000 आरपीएम पर। इसके एक्सीलरेशन की बात करें तो ये बाइक 60 किलोमीटर पर आवर की स्पीड को 4.67 सेकंड में अचीव कर लेती है और इसका टोटल वेट है दोस्तों 142 केजी। तो अब चलते हैं इसके इंजन की दूसरी साइड में। तो यहाँ से आप इसके इंजन के दूसरी साइड को भी देख सकते हो। यहाँ पर आपको इंजन ऑयल का कैप और यहाँ पर इसके इंजन हेड के ऊपर एक स्पार्क प्लग दिया गया है और यहाँ पर आपको जो है एक ऑक्सीजन सेंसर देखने को मिल जाता है इसके एग्जॉस्ट के कॉर्नर के साइड में। और यहाँ से आप इसके जो है कैटेलिटिक कन्वर्टर को देख सकते हो जो कि नीचे की साइड में दिया गया है और जो कि मैट ब्लैक फिनिश में है। और यहाँ पर आपको ब्रेक पैड और एडजस्टेबल फुटरेस्ट मिल जाता है राइडर के लिए। और यहाँ से आप इसके एग्जॉस्ट को देख सकते हो, इसके ऊपर जो प्लेट दी गई है वो आपको फाइबर की मिलती है। और यहाँ से आप इसके एग्जॉस्ट की पीछे की डिजाइन को भी देख सकते हो जो कि काफ़ी यूनिक दी गई है। अब दोस्तों मैं आपको इसके इंजन का साउंड और इसके एग्जॉस्ट के साउंड को नोट करा देता हूं। तो हम बाइक को स्टार्ट कर लेते हैं। तो जैसा कि दोस्तों बाइक स्टार्ट हो चुकी है, तो अब दोस्तों यहाँ से आप इसके इंजन के साउंड को सुन सकते हो। जैसा कि होंडा का जो इंजन होता है वो काफ़ी ज़्यादा रिफाइंड और काफ़ी ज़्यादा साइलेंट इंजन होता है। और जैसा कि यहाँ से आप इसके इंजन की और साउंड को सुन सकते हो। अब मैं आपको इसके एग्जॉस्ट के साउंड को भी नोट करा देता हूँ। तो यहाँ से आप इसके एग्जॉस्ट के साउंड को भी नोट कर सकते हो दोस्तों। तो दोस्तों अब बात करें इसके माइलेज की, तो जैसा कि दोस्तों ये बाइक 184 सीसी की है तो उसके हिसाब से इसका जो माइलेज है वो आपको 45 किलोमीटर पर लीटर का आसानी से मिल जाएगा अगर आप इसको 50 से 60 की स्पीड पर चलाते हैं तो इकोनॉमी जोन में। अब दोस्तों बात करें इसके प्राइस की, तो Honda Hornet 2.0 standard variant की ऑन रोड कीमत है एक लाख छप्पन हज़ार नौ सौ उनतालीस रुपये। ये ऑन रोड कीमत मैंने आपको बताई है दुगार होंडा बांगुर कोलकाता शोरूम की। अगर आप कोलकाता या आसपास से हैं तो ही इस नीचे दिए हुए नंबर पर कॉल करना। अदर स्टेट वाले बिल्कुल भी टेंशन ना लेना, आप अपनी सिटी का नाम मेरे को कमेंट कर देना, मैं आपको आपकी सिटी का ऑन रोड प्राइस रिप्लाई करके बता दूंगा होंडा हॉर्नेट 2.0 का। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा देना। Thank you दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।